हलो नमस्कार कैसे हैं आप मैरे तुतिवारी बहुत स्वागत करते हूं आपका अपने चैनल पर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वीक आइसाइड की पूर आइसाइड जिसे बोलते हैं या सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि हमारे आखों का कमजोर हो जाना जो की बहुत कॉमन हो गया है आजकल बड़ों में भी और बच्चों में भी हमारी लाइफस्टाइल ही ऐसी हो गई है आजकल कोविड-19 की वज़े से भी हमें ऑनलाइन काम करना जादा पढ़ रहा है बच्चे क्लासिस भी ऑनलाइन कर रहे हैं और भी बहुत सारे ऐसे कारण ह हो गये हैं कि हमारी नजर कमजोर हो जाती है या फिर हमें आखों की कोई और परिशानी हो जाती है मुझे बहुत सारे कमेंट्स आये हैं बहुत सारे रिक्वेस्ट आई है कि मैं एक वीडियो बनाओं जिसके अंदर हमें समस्यां से निपड़ सके नजर का कमजोर होना कम दि हमेशा की कमजोर रही है हमेशां तो हम एसा wordt कर लेते हैं कि हां części भी होगी लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरफ यह जइने टिक्स पर डिपेंड होता है हम बहुत सारी ऐसी चीजें कर सकते हैं जिसे कि हम रोक सके yakशने नजर को कमजोर होने से और अगर हो गईơn तो आज के इस वीडियो में आप ऐसी कुछ चीज़े जानेंगे कि आपको अगर चेश्मा लग गया है नजर का तो वो भी आप हटा पाएंगे और आपकी आखे बिलकुल स्वस्थ हो जाएंगे तो कुछ habits पहले तो हमें देखनी चाहिए कुछ हमें ऐसे कारण जरूर देखने चाहिए जिसके वज़े से हमारे ये पूर eyesight हुई है सबसे पहला तो जैसे मैंने बोला कि बहुत जादा screen time आजकल बच्चे cartoons इतना देखते हैं, online पढ़ाई करते हैं कई बच्चे तो तब तक खाना ही नहीं खाते हैं जब तक नहरे TV ना चला के दो या फिर mobile हाथ में ना पकड़ा हम बड़े जब तक नहीं सोते हैं जब तक कि हमें बिल्कुल इनीन न आ जाए हमारे सामने फोन बिल्कुल गिर ना जाए हमारे हा Taphat से office का काम तो बस अब laptop और computer पे ही होता है तो ऐसे में फिर क्या करें कई बारी तो ये ज़रूरी भी होता है तो आप सबसे पहले तो अपना screen time को देखिए कि वो कितना है प्लीज उसे कम करें अगर ये unavoidable है जैसे कि आप उसे avoid नहीं कर सकते हैं आपको ऐसा करना ही पड़ेगा तो आप 2020 formula यूज कीजे 2020 formula में अगर आप 20 मिनट अपने laptop के सामने है computer के सामने है चाहे वो बच्चे हो तो 20 मिनट के बाद में आप अपने से 20 feet दूर एक कोई चीज को देखिए 20 second के लिए इससे आपकी आइस को lubricate होने के लिए time मिलेगा ये एक exercise होती है कि जब आप बहुत past से इतनी देर से कोई चीज देख रहे है screen time तो उसके बाद थोड़ी देर के लिए जब आप दूर की चीज देखते हैं तो हमारे आँखों को exercise मिलती है कुछ ऐसे digital screen protection glasses भी आते है जो कि आप अपने computer पे, laptop पे लगा सकते हो जिससे कि हमारे eyes को तोड़ा सा कम नुकसान हो अगर हम पानी कम पीते हैं तो भी हमारे eyes dry होती है जिससे कि हमें further नुकसान हो सकता है वैसे ही खाने में भी हमें ध्यान देना चाहिए कि हमें थोड़े से colorful खाना जो होता है न जैसे green leafy vegetable हो गये, red pepper हो गया spinach पालग बहुत अच्छा है, carrots बहुत अच्छे है ऐसी कुछ चीजों को अपने daily food में आप शामिल कीजे साथी कम से कम 6-8 hours, 6-8 गंटे की नींद आप लीजिए जिससे कि आपके eyes को continuous lubrication का time मिले नींद में कमी बहुत बड़ा कारण होता है ना सिर्फ eyes की health इससे खराब होती है, आपकी पूरी body की health इससे खराब होती है तो आपको healthy रहने के लिए enough sleep की बहुत जरूरत है कई लोगों को ऐसी आदत होती है कि वो बार बार अपने आँखों को मसलते है रब करते रहते है इससे ना सिर्फ आपके eyesight weak होती है और भी बहुत सारी बिमारिया होती है कई बार तो देखा गया है कि cornea का reshaping हो जाता है यह बहुत ही dangerous है इसलिए अपने आँखों को मत मसलिये रब मत कीजिए उसके बाद आप please regularly 4-6 महिने में एक बार अपने eye exam के लिए जरूर जाएए जिससे कि आपको पता लगता रहे कि आपके आँखों में क्या चल रहा है कहीं वो घराब तो नहीं हो रही है कहीं वो eyesight weak तो नहीं हो रही है prevention is always better than cure जब भी आप धूप में जाएंगे, sunlight में जाएंगे please goggles पहने कई लोग सोचते हैं कि sunglasses जो होते हैं वो सिर्फ cool दिखने के लिए होते हैं पर ऐसा बिलकुल भी नहीं है सुरत से आने वाली UVA और UVB rays आपकी आँखों को नुकसान पहुचा सकते हैं तो जब भी आप जाएं दूप में तो sunglasses ज़रूर पहनिए अपनी आँखों का बचाओ कीजिए dim light में जहां कम light है अंदेरा है वहाँ पे please काम मत करिए आपको जब भी काम करना हो जैसे चाहे लिखना है पढ़ना है ऐसा जो भी काम जिसमें आपको आँखों की बहुत जादा जरूरत concentration की जरूरत है आप वो अच्छी light में करिए जहां रौशनी हो वहाँ करिए अगर आपको कोई ऐसी health condition है जैसे की mostly diabetes वाले लोगों की आँखे खराब हो जाती है जैसे जैसे आपकी age भी बढ़ती है आपकी आँखों में problem आने लगती है तो ये सब तो है कारण poor eyesight या weak eyesight के इन सारी habits को lifestyle को जैसे ही हम change करेंगे आप थोड़ा सा आपके अंदर बदलाव जरूर देखेंगे आपकी eyesight अगर खराब होने लग गई है तो वो ठीक होने लगेगी पर उनका क्या जिसके eyesight already खराब हो गई है जिनको चेश्मे लग गए हैं चाहे वो बच्चे हैं क्या करें फिर उसका तो हम बात करते हैं डॉक्टर बिस्वरूप जी से जिन्होंने हमें बहुत ही अच्छे टिप्स बताए हैं कुछ exercise बताई हैं कुछ अच्छे method बताए हैं जिससे की हमारा चिश्मा उतर सकता है हम बिल्कुल अपनी आखों को ठीक कर सकते हैं हमारे eyesight को perfect बना सकते हैं तो प्लीज अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीज एसे जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे इसके लिए नोटिफिकेशन बैल को भी आप जरूर प्रेस करते हैं तो चलिए dr. बिश्वरुप जी से हम अपने इस प्रॉब्लम को भी solve कर्वाते हैं Hello friends, I am Dr. Bhisharov Rajaguri, and this video is about how to have a better eyesight without glasses बना क्लासेथ के कैसे हम ठीक से तेख पायं, 100% तेख पायं that I can explain you in three steps, step 1 exercise, there is a very special exercise, and if you do it for some days, you will be able to recover from the vision problem, you will get back your vision, you will be able to throw the glasses away and that is called neck shoulder and eye rotation exercise start with the shoulder exercise one two three four five six seven eight nine ten that's what I say and that's what in opposite direction three four five six seven eight nine ten is that I say for five minutes you keep on doing this kind of exercise for five minutes approximately five minutes that is called shoulder exercise shoulder rotation exercise second kind of exercise is called neck exercise one two three four five six seven ten and then ten two three five and then the second seven eight nine ten and the other side like this right so this is called the neck exercise for five minutes and now the eye rotation exercise eye rotation both sides for example one two three so likewise ten this side and ten this side like this this is called the eye rotation exercise so total you should spend about fifteen minutes twenty minutes every day for a few days maybe one month or so and that is a step one step two every day at least one hour you have to spend with the older glasses so for example now your vision of your varying class with the power three three this means previously it was two so get the class again and where that try to wear the class and so that the brain can readjust the focal length so spending the one hour two hour with the older class what will happen that within few days you will find that older class will be more comfortable than the present classes this means that is the time again now to reduce the glasses further this that means that you have to buy a new glasses with still lesser power so gradually you have to reduce the power of the glasses as you are exercising every day for 15-20 minutes but the most important is having a kind of food which can help you recover from the vision loss that is the standard kind of diet which I normally recover from the diabetes patient but that type is equally effective for this process also because you know people who are diabetic they lose their vision so there is a strong connection between diabetes patient and a vision loss this means to recover the diet for the diabetes and diet for the vision cannot be different it is similar you follow the standard type that is first thing second try to be more friendly with your older classes of less power try to practice that and third most important is every day you must exercise for 15-20 minutes this special vision recovery exercise is called shoulder neck and eye rotation exercise if you keep on doing it you will find that your vision will recover and you will be forced to wear glasses with lesser power and finally you have to abandon the glasses and you will remain healthier one and your vision will also be healthier so hope this video will help you try it and let me know what benefit you got out of it all the best thank you me dr. Vishal तो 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 देखी लिया आपने की कैसे आप कुछ exercise और method अपना के step by step अपने आखों की health को better कर सकते हैं perfect बना सकते हैं आशा करती हूं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा आप प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बूलना बैल आइकन को ट करता है उनको आपसे जादा इस वीडियो की जरूरत तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने जानकारी के साथ तब तक के लिए कुछ रहिए स्वस्त रहिए थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग